Welcome back everyone, welcome to civil services study. Next test लगाते हैं यूपीपीसीएस के लिए, टेस्ट नंबर 36 है ये। इस टेस्ट में हम फोकस करेंगे हिस्ट्री के प्रश्नों पर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। सारे के सारे प्रश्न हिस्ट्री से हैं। मॉर्निंग में जो टेस्ट डाला था 35 नंबर का यूपीपीसीएस के लिए, वो था ज्योग्राफी, यह है हिस्ट्री। ठीक है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी है? किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी है? सर जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर। ठीक है, जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने कौन सा षड्यंत्र बताया इन्होंने? देखिए, जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम बताया है। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? एस एन सेन। कौन था? S N Sen. तो अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के सरकारी इतिहासकार थे एस एन सेन, यानी सुरेंद्र नाथ सेन। भारतीय भाषा में अठारह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय था। भारतीय भाषा में 1857 के विद्रोह के कारणों पर लिखने वाला पहला भारतीय कौन है? Syed Ahmad Khan, option number A. तो देखिए, सर सैयद अहमद खां द्वारा लिखित पुस्तक असबाब ए बगावत ए हिंद, असबाब ए बगावत ए हिंद वर्ष 1859 में प्रकाशित हुई, जिसमें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों की चर्चा की गई थी। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नवगठन से संबंधित है? कौन सा आयोग, कौन सा आयोग है, सॉरी, कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नवगठन से संबंधित है? पील कमीशन, पील आयोग, बी। तो देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद ब्रिटिश सरकार ने भारतीय फौज के नवगठन के लिए जुलाई अठारह सौ अट्ठावन में मेजर जनरल जोनाथन पील की अध्यक्षता में एक रॉयल कमीशन यानी पील आयोग का गठन किया, जिसने सेना के रेजिमेंटों को जाति, समुदाय और धर्म के आधार पर विभाजित किया। ठीक है, बहुत फैलाए इन लोगों ने धर्म, बढ़ाया छुआछूत का कर्म।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई थी? कौन सी घटना है जो महाराष्ट्र में घटित हुई है? इनमें से मोस्ट इम्पोर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के फेवरेट। कभी इनके नेतृत्वकर्ता पूछ लिए, कभी इनकी सन पूछ ली, कभी कालानुक्रम पूछ लिया, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भील विद्रोह का संबंध है महाराष्ट्र से। तो भील विद्रोह जो है महाराष्ट्र में घटित हुआ था। भीलों की आदिम जाति पश्चिमी तट के खान देश में रहती थी। 1818 से लेकर 1831 ईस्वी तक इन लोगों ने अपने नए स्वामी अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। एका आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। एका आंदोलन का प्रारंभ महाराष्ट्र के किसानों द्वारा नहीं किया गया था, बंगाल के किसानों द्वारा भी नहीं किया गया था, पंजाब के किसानों द्वारा भी नहीं किया गया था, उत्तर प्रदेश के हरदोई, बहराइच और अन्य स्थानों के किसानों द्वारा किया गया था एका आंदोलन। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो एका आंदोलन का प्रारंभ उत्तर प्रदेश के हरदोई, बहराइच, सीतापुर आदि जिलों में किसानों द्वारा किया गया। इस आंदोलन का मुख्य मुद्दा निर्धारित लगान से 50% अधिक लगान वसूलना था। इस आंदोलन का नेतृत्व पिछड़ी जाति के मदारी पासी ने किया था। ठीक है, तो एका आंदोलन का नेतृत्व करता सामने सामने लिखा रहेगा या किसी दूसरे स्टेटमेंट में लिखा रहेगा मदारी पासी, तो लगा दोगे ना टिक करेक्ट। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। सातवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात निम्नलिखित में से कौन लोकप्रिय आंदोलन हुए? कौन से लोकप्रिय आंदोलन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात हुए यानी बाद हुए? यानी एक तरह से देखा जाए तो उनकी डेट पूछ रहा है, सन पूछ रहा है। देखिए जो संथाल विद्रोह है ये तो अठारह सौ पचपन छप्पन का है, संथाल विद्रोह पचपन छप्पन का है तो ये तो पहले हो गया। नील विद्रोह सत्तावन के बाद का, और ये बिरसा मुंडा तो बहुत पूछते हैं ना इसको, अठारह सौ निन्यानवे तक चला था, निन्यानवे से उन्नीस सौ तक। ठीक है, इसकी डेट बड़ी पूछी जाती है, संथाल भी पूछे जाते हैं। तो दो और तीन चार हो जाना चाहिए इसका आंसर, दो तीन चार। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर, टू थ्री फोर। तो दिए गए विकल्पों में संथाल विद्रोह था अठारह सौ पचपन छप्पन में, नील विद्रोह था 1859 से 60, यानी इसके बाद अगर बढ़ते हुए क्रम में सजाना हो तो यही आएगा। फिर दक्कन कृषकों के दंगे 1875 और इसके बाद बिरसा मुंडा 1899 से 1900। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है बिरसा मुंडा, बहुत पूछते हैं, संथाल बहुत पूछते हैं, और इम्पोर्टेंट है नील विद्रोह भी 1859 से 60। इनमें से वह प्रथम नेता कौन था जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया? किसने किया था?
N M Lokhande, option number C, Bharat में मजदूर आंदोलन को संगठित करने वाला। तो एन एम लोखंडे का फुल फॉर्म क्या है? नारायण नारायण मेघाजी लोखंडे भारत में श्रम आंदोलन के अग्रदूत माने जाते हैं। उन्होंने न केवल 19वीं शताब्दी में कपड़ा मिल में काम करने वाले कारीगरों की या कामगारों की परिस्थिति में सुधार के लिए प्रयास किया, बल्कि जातीय और सांप्रदायिक मुद्दों पर साहसी पहल के लिए भी उन्हें याद किया जाता है। N M Lokhande, Narayan Meghaji Lokhande. Mahatma Gandhi एवं उनके विचारों से प्रभावित होने वाले प्रथम आदिवासी नेता कौन थे? कौन थे? अल्लूरी सीताराम राजू? नहीं, जदोनाग। बी है इसका आंसर। तो महात्मा गांधी और उनकी विचारधारा से प्रभावित होने वाले पहले जनजातीय नेता जदोनाग थे। वह मणिपुर के नागा जनजाति के अग्रणी स्वतंत्रता सेनानी थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। भारत में अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया? भारत के अंदर अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? कलकत्ता, अलीगढ़, मुंबई या मद्रास? बताइए कहाँ किया था? कलकत्ता में किया था। तो सत्रह सौ इक्यासी में वॉरेन हेस्टिंग ने कलकत्ता में मदरसे की स्थापना की थी। इंपॉर्टेंट है प्रश्न। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य था। क्या था? छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता, या भारतीय संस्कृति को प्रोत्साहित करना, या भारतीय लोगों को आधुनिक बनाना जिससे वे राजनीतिक जिम्मेदारी में भाग ले सकें। बताइए। स्वतंत्रता से पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य क्या था? क्या लग रहा है? ये ज़्यादा लग रहा है ना कि छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता, भारतीय संस्कृति को क्यों प्रोत्साहित करेंगे वो, या भारतीय लोगों को आधुनिक बनाना जिससे वे राजनीतिक जिम्मेदारी में, अगर राजनीतिक जिम्मेदारी में वो घुसने लगते फिर तो क्या हो जाता, उनके लिए तो विपत्ति आ जाती ना, अंग्रेजों के लिए दिक्कत हो जाती उनके लिए। वो तो बिल्कुल नहीं चाह रहे थे राजनीतिक जिम्मेदारियां भाग लें वो। ये है इसका आंसर। तो ब्रिटिश राज द्वारा भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार करवाने के पीछे मुख्य कारण था प्रशासन का खर्च कम करने की चिंता, जिसके लिए सरकार शिक्षित भारतीयों की संख्या बढ़ाना चाहती थी, जिससे प्रशासन और ब्रिटिश व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के छोटे कर्मचारियों की बड़ी और बढ़ती हुई ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। छोटे कर्मचारी मतलब अधिकारियों की ओर फोकस नहीं कर रहे थे वो।
क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। भारत के औपनिवेशिक काम में अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत किस क्षेत्र से संबंधित है? किस क्षेत्र से संबंधित है? शिक्षा के क्षेत्र से संबंधित है। तो भारत के औपनिवेशिक काल में अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत शिक्षा के क्षेत्र से संबंधित था। इस सिद्धांत का अर्थ था कि शिक्षा समाज के उच्च वर्ग को ही दी जाए और इस वर्ग से छन छन कर ही शिक्षा असर जन सामान्य तक पहुँचे। ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। तेरहवां प्रश्न है, भारत की शैक्षिक नीति में फिल्ट्रेशन थ्योरी के प्रतिपादक थे। भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन थ्योरी के प्रतिपादक कौन है? मैकाले या चार्ल्स वुड? लॉर्ड कॉर्नवालिस तो है नहीं, जे एस मिल भी नहीं है, कौन है फिर? मैकाले। तो भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन थ्योरी के प्रतिपादक हैं मैकाले। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? 1813 का चार्टर अधिनियम या 1835 के मैकाले के स्मरण पत्र या अठारह सौ बावन का हंटर आयोग या फिर अठारह सौ चौवन का वुड्स डिस्पैच। आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर, 1835 के मैकाले के स्मरण पत्र। तो भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव 1835 के मैकाले के स्मरण पत्र से पड़ी। सीधे सीधे याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। अंतिम प्रश्न है, भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी और कहाँ हुई थी? ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो किस वर्ष हुई थी? अठारह सौ सत्तावन में। तो देखिए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहे जाने वाले अठारह सौ चौवन के चार्ल्स वुड डिस्पैच को आधार बनाकर लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर ब्रिटिश भारत में तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में स्थापित किए गए अठारह सौ सत्तावन में। ठीक है, तो पंद्रह प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस एक बार करके एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट है ये एक्सप्लेनेशन। अगर हम तीव्र गति से आगे बढ़ते हैं तब भी आप पॉज मार के इसको दो बार तीन बार पढ़ सकते हैं। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर और ये जो टेस्ट है इस तक पहुँच सकते हो। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। धन्यवाद।